ChalChitra Abhiyaan की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
आज खून के आंसू रोने लग रहा किसान।
क्या उन्हें पता नहीं है कि मीर भोज जो है राजपूत है या गुज्जर है? तो वे जानबूझ के लोगों के बीच में टकराव पैदा करते हैं। उस
अगर टिकट बीजेपी से प्रदीप चौधरी जी को मिलेगा फिर?
फिर नहीं, फिर ही करार देंगे।
पिछड़ा इस देश में जो है लगभग साठ परसेंट है। साठ परसेंट को आप जो है कितना प्रतिनिधित्व दे रहे? आपका छः परसेंट भी नहीं होना का पूरा।
CCA में आप सभी का स्वागत है। हम अभी कैराना लोकसभा सीट के गांव जगनपुरा में हैं। देश में अभी 2000 लोक लोकसभा चुनाव की हलचल बहुत ज़्यादा तेज़ हो गई है। कैराना लोकसभा सीट से अगर मैं बात करूं, यहाँ से सांसद बीजेपी से प्रदीप चौधरी जी है। तो हम लोगों से बात करेंगे कि पिछले पाँच सालों में कैसा काम रहा है यहाँ पर, या सरकार का हो या जो हमारे सांसद जी है उनका हो, लोगों से बात करेंगे। जी आपका नाम?
मदन सिंह है जी।
अच्छा मदन सिंह जी, क्या लग रहा है इस बार चुनाव में 2024 के?
सर्वप्रथम आपके चैनल, कौन सा चैनल है आपका?
CCA नाम से चैनल है हमारा।
CCA नाम से जितने भी दर्शक हैं उनको नमस्कार। चुनाव से पहले इस क्षेत्र में जो है ना भूख है, और भूख इतनी बड़ी है अगर अभी अभी मैं धरने पे से आसाम ली, और वो धरने ने एक महीने से भी ज़्यादा हो गया, और धरना इसी बात का है, गन्ना डाल रखा पैसा नहीं दे रहे, पैसा नहीं दे रही सरकार, दुआ नहीं रही मिल को, मिल वालों, मिल वालों से। तो बहुत बड़ी समस्या है या, या उसकी हमारी किसानी की गन्ना बेल्ट है या, और गन्ने बेल्ट का पैसा नहीं आ रहा तो किसान क्या करे। रही बात सरकार की, कानून व्यवस्था ठीक है, सड़कें भी बनवा दी। अगर रोजी रोटी के लिए, पेट भरने के लिए पैसा तो चाहिएगा, और हमारा ही पैसा हम, हमको नहीं मिल रहा। बड़े तज्जुब की बात है। हम तो हमारे बुजुर्ग बैठे हैं यहाँ से, जब छोटे थे, बच्चे थे, नू सुना करे थे बड़े अगबाई राजा भेष बदल के अपने देश प्रदेश में घूमा करे था। अगर भाई कोई कोई मेरी उसमें प्रजा में दुखी तो नहीं है। आज खून के आंसू रोने लग रहा किसान। तो सबसे पहले तो रसोई या खल्ली हो रही, जेब में पैसा नहीं है। किसान का पैसा ही सारे मार्केट में घूमता है, सारे व्यापारियों में जाता है। तो मेरा तो कहना ये है, बस इस चीज़ से तो असंतुष्ट है।
जी आपका नाम?
मेरा नाम ब्रह्मपाल है।
जी ब्रह्मपाल जी, चौबीस का चुनाव आ रहा है, तो इस बार क्या देख रही है देश की जनता और आपके जो लोकसभा जो सांसद है उन्होंने कैसा काम किया है यहाँ पर?
देखो, जहाँ तक कैराना लोकसभा की बात है, इस लोकसभा में बहुत सारी समस्याएं हैं। उन समस्याओं पर जो है कोई विशेष ध्यान नहीं है सरकार का। सांसद अपने स्तर से प्रयास करता है, लेकिन सांसदों की, विधायकों की इस सरकार में कोई अहमियत नहीं है। वो जो है एक मजबूर आदमी के रूप में जो है सदन में बैठे रहते हैं। दो ही तीन लोगों के हाथ में जो है सारी पावर केंद्रित हो रही है, जिसमें आपके अमित शाह जी हैं, नरेंद्र मोदी जी हैं, उत्तर प्रदेश में योगी जी हैं। तो ऐसा नहीं है कि जनप्रतिनिधि है वो अपनी बात को किसी बात को मनवा ले। जनप्रतिनिधि उतना ही काम करता है, उतना ही वो प्रयास करता है जितना उसको शीर्ष नेतृत्व सुनना चाहता है। आप देख रहे होंगे कि लगभग नौ साल से भी ज़्यादा का समय नरेंद्र मोदी जी ने इस देश का प्रधानमंत्री बने हुए होगा। सवाल आप लोग हमसे कर रहे, सवाल होना चाहिए इस देश के प्रधानमंत्री से, प्रदेश के मुख्यमंत्री से। एक भी कोई आज तक आप बता नहीं सकते उन्हें कोई डिबेट उनकी कोई इस तरीके की या कोई मीडिया के सामने क्या बोलते हैं उसे, वो कॉन्फ्रेंसिंग उनकी नहीं हुई।
कॉन्फ्रेंस
कोई सवाल उनसे मीडिया नहीं करता, ना मैं मीडिया के सामने आना चाहते। तो एक तरीके से मैं तो ये मानता हूँ कि 2024 में जनता के द्वारा उनको नकार दिया जाएगा और नकार देना भी चाहिए। वे लोग इस देश के अंदर लड़ाई झगड़ों पे केंद्रित रह के लोगों का आपस में जो है भिड़ाव करते हैं। अभी आपने देखा होगा नूह में एक प्रकरण होया, अगर समय रहते हुए में लोग सही काम करते तो शायद वो वहाँ ऐसा प्रकरण ना होता। आप देख रहे वो प्रदेश है जहाँ भी नंगी वीडियो आपके सामने आई, मणिपुर में।
मणिपुर में जो
मणिपुर जैसा जैसा महाभारत में द्रौपदी का चीर हरण दिखा गया था ना, और उस चीर हरण होने के बाद जो है महाभारत की उस सत्ता का विनाश हो गया था, क्योंकि सभा में, में लोग बैठे थे जिन लोगों ने उस घटना को रोकना चाहिए था। यही हालत जो है आज जो भारत में और उत्तर प्रदेश में, हरियाणा में जो सरकार बीजेपी की काम कर रही है, ये सरकारें जो है सक्षम होते हुए भी चीर हरण करा रही है। किसका चीर हरण हो रहा है? हमारी तो बहन बेटियां हैं। तो किस बात के आधार पर जो है इनको 2024 में वापस लाया जाए, मुझे तो कुछ लगता नहीं। अभी एक प्रकरण चल रहा मिहिर भोज का,
जी
इस देश के अंदर सरकारों को पता है, उनके पास इतिहास रखा, उनके पास सारे विभाग हैं। क्या उन्हें पता नहीं है कि मीर भोज जो है राजपूत है या गुज्जर है? तो वे जानबूझ के लोगों के बीच में टकराव पैदा करते हैं। उस टकराव के आधार पर लोग वोट देते हैं, जिससे उनकी समस्याओं का, उनके काम का कोई जिक्र ना हो। सरकार फैल है पूरी तरीके से।
संजय कुमार।
अच्छा संजय कुमार जी, आपको क्या लग रहा है चुनाव में इस बार?
हमने तो बढ़िया लग रहा है जी, बहुत ही बढ़िया।
अच्छा, सब बढ़िया लग रहा है। अच्छा, क्या क्या बढ़िया लग रहा है कुछ तो बताओ।
ये बढ़िया लग रहा है कि मजदूरी कर के अपनी जेब में लेकर घर आ जाए।
अच्छा।
पहले रास्ते में देते थे, ये वो अपने घर आ जाए।
हम्म। अच्छा, पैसे मिल जाए आप जा जेब में रहते हैं।
हाँ पैसे मिल, हाँ मजदूरी करे हुए तो मिल ही जाए।
लेकिन बहुत सारे लोग तो ये कह रहे हैं भाई जैसे हम मजदूरी कर गए, नु कहे पहले तो चल चोरी लूट ले थे, नु कहे वे जो लाला है वे लूट ले, नु कहे महंगा महंगा सामान बेचा है जा।
नहीं पहले हमने दस हजार की मजदूरी करी, रुपया आया नहीं करो और लट लगे अलग तो उसका क्या फायदा होया।
अच्छा। हम्म,
तो अब तो हम मान लिया पैसे ले रहे तो कराने चले जाएं और आ जाएं।
हम्म,
मैं पहले रब जाए तो उरा लेकर आते थे, सामान तो वहीं रह जाता, पैसे खाली करके आ जाते।
अच्छा
तो ये अच्छा लग रहा हमने।
ठीक है। तो रोजगार बढ़े है या घटे हैं? क्योंकि मोदी म, नहीं, दो लाख का दो लाख दो करोड़ नौकरियों का वादा किया गया था कि भाई हम जब सत्ता में आएंगे, बीजेपी मोदी ने कहा था कि भाई दो करोड़ रोजगार देंगे हर साल।
रोजगार तो घटते ही रहेंगे, बढ़ते
तो आपके गांव से ऐसे कितने लोग नौकरी पे गए हैं? और अग्निपथ एक योजना भी है जिसको चार साल का कर दिया है। और बहुत सारे जो पूंजीपति है, अडानी अंबानी है या बीजेपी सांसद है, वो कह रहे हैं भाई जो लोग रिटायर होके आएंगे वो हमारे यहाँ जो है चौकीदारी कर सकते हैं। इस बारे में क्या कहना है?
बढ़िया बात है, तो उन्हें भी रोजगार मिल रहा।
अच्छा, तो चौकीदारी करेंगे वो रोजगार है।
हाँ क्यों क्या दिक्कत है उन्हें?
अच्छा, चलो ठीक है फिर।
हाँ।
आपका नाम?
बिजनेस कुमार।
अच्छा, बिजलेश कुमार जी, इलेक्शन आ रहा है, सभी लगे हैं कि भाई ये चीज़ें होगी, तो आपके हिसाब से क्या क्या काम हुए हैं इसमें और क्या क्या काम होने चाहिए, क्या मुद्दे होने चाहिए एक आदमी?
काम तो सब बढ़िया हो रही है, बस गन्ने वाली समस्या है और कोई समस्या नहीं है।
जी।
एक है बिजली वाली है, जब हमारे पास पैसे नहीं है तो बिल कहाँ से जमा कर दें, यह समस्या रही बहुत।
अच्छा।
बाकी एमपी साहब तो इंग्लैंड का जानते ही नहीं, ये चारों पट्टी में आई बिल्कुल भूल गए।
हम्म, जी
हमें नहीं पता मैं कहाँ जाए कहाँ नहीं, इन चारों पट्टी में नहीं आता बिल्कुल भी।
जी।
बाकी हम प्रदीप की वोट नहीं देंगे, ना ही हमारे पास आए ना हम उसकी दे, या तो हम मनीष की देंगे या फिर मरगंगा की देंगे, तीसरा कोई ऑप्शन नहीं है।
हम्म, अच्छा, अगर टिकट बीजेपी से प्रदीप चौधरी जी को मिलेगा फिर?
फिर नहीं, फिर ही करा देंगे गठबंधन के।
अच्छा, गठबंधन की तरफ। जी, आपका नाम?
जी दीपक चौहान।
अच्छा, दीपक चौहान जी, क्या लग रहा है नौजवान किस तरीके से, क्योंकि नौजवान का देखा जाए सबसे बड़ा मुद्दा उनके लिए रोज़गार है कि भाई हमें रोज़गार प्रोवाइड कर की जाए, तो आपको क्या लगता है?
जी जी। नहीं देखो सरकार तो है अच्छी, पर कुछ कमी है और उम्मीद करेंगे सुधार हो जाए।
जी।
जैसा एक तो गन्ने की समस्या है बहुत ज़्यादा, हमारे यहाँ पे सारा गन्ना बेल्ट है और किसानों को इतनी परेशानी हो रही, इतने धरने देने पड़ रहे, बहुत ज़्यादा परेशानी इतनी है।
जी।
मतलब हम मजदूरी ले गए अपने खेत में काम के लिए तो उसे तो हमको दिन उसी दिन पैसे देने पड़ेंगे मजदूर से, तो हम कहाँ से पैसा लाएंगे। तो एक तो पेमेंट वाली समस्या बहुत बड़ी है, और एक बिजली वाली है, जैसे बिजली वाले रोज आ रहे भाई अपना पेमेंट मतलब वो भुगतान करो बिजली का। अब किसान भुगतान कहाँ से करेगा जब उसका खुद का पैसा नहीं आ रहा। एक एक डेढ़ डेढ़ साल में ये जो हमारे शामली शुगर मिल वाला है, ये कह रहा है कि मेरे पास तो चीनी सौ करोड़ की है, जबकि बकाया उसके पास चार सौ कुछ करोड़ का है, तो कैसे देगा पैसे? वो कह रहा है कि अगले साल के लिए आप गन्ना डाल लो, वो चीनी बनेगी और वो बिकेगी, उसके बाद मैं पैसा दूंगा। तब तक किसान क्या करेगा? तो किसानों का सुरक्षा के मामले में तो है सरकार बहुत बढ़िया, और रात दिन कहीं जाओ कोई दिक्कत नहीं है, पर किसानों के हित में तो देखो है नहीं। किसान तो परेशान ही है सब, ये किसान ही है सब यहाँ बैठे सब परेशान है पेमेंट की वजह से।
अच्छा, आप नौजवान हैं, आपके और भी दोस्त हो गए, तो वो रोजगार के बारे में क्या है? देखो अग्निपथ की योजना आई थी, उसके बारे उसको कैसे देखते हैं आप? मतलब घटा दी और बाकी मतलब रोजगार बढ़ाने के बजाय वो घटा दिया गया।
हाँ, नहीं वो थोड़ा सा वो तो ठीक नहीं है, जो जॉब है वो ये चार पाँच साल के लिए ठीक नहीं होता, उसके बाद क्या करेगा आदमी? चार पाँच साल बाद क्या करेगा वो? वो ना इधर का रहने का ना उधर का रहने का उसके बाद तो। तो मेरे हिसाब से तो ये परमानेंट ही होनी चाहिए, चार पाँच साल वाला तो ठीक नहीं है सिस्टम।
आपका नाम?
जी दीपक कुमार।
अच्छा, दीपक कुमार जी, चुनाव आ रहे हैं, आप फर्स्ट टाइम वोटर हो या पहले भी डाली है आप लोकसभा की?
जी नहीं पहले भी डाली है।
अच्छा, तो क्या लग रहा है इस बार चुनाव में आप किसको देख रहे हो?
बस बीजेपी को ही।
अच्छा, क्या पसंद आ रहा है बीजेपी में?
बीजेपी के सारे काम बढ़िया हैं। बस थोड़ा सा जो है ना दिक्कत बस किसानों ने है, इनकी किसानों के जो हल हो जाएगा ना तो किसान भाई भी सारे उसके साथ होंगे बीजेपी के।
कुछ तो बताओ ना। अच्छा,
हम बीजेपी के फ़ैन हैं बढ़िया।
देश चांद पे पहुंच गया अब तो।
हाँ और वो यार नाम का रखा पूरे वर्ल्ड में, तुम्हें पता है बात का, बीजेपी ने नाम का रखा बताओ।
है? अच्छा, प्रधान जी, आपका नाम?
मेरा नाम राकेश कुमार है।
प्रधान जी हो यहाँ के जगनपुरा के।
हाँ जी, जगनपुरा के प्रधान।
अच्छा प्रधान जी, क्या लग रहा है आपको?
क्या लग रहा है जी, हमें तो बुरी हालत हो रही है मेरे तो, हम क्या बता दें बस आपसे।
अच्छा, क्या बुरी हालत हो रही है बताओ थोड़ा सा।
जितने भी उत्तर प्रदेश के प्रधान हैं सभी बहुत ज़्यादा परेशान हैं।
हम्म,
जो छोटी ग्राम पंचायत है वे ज़्यादा परेशान है।
हम्म,
छः हज़ार रुपये तो महीने में शौचालय वाले कट जा, नौ हज़ार सहायक के कट जा, छः परसेंट गौशाला के कट जा, और भूस भी दान करें, पराली भी दान करें, फिर मेरे यहीं आवारा पशु यहीं फिर रहे।
हम्म, हम्म, हम्म।
बताओ और क्या करें, इससे ज़्यादा क्या परेशानी होगी बताओ आप।
तो आप कभी गई है समस्या लेके अपने जो पर, आपके जो आपके जो प्रतिनिधि हैं यहाँ से, विधायक आपके नाहिद हसन हैं, सांसद आपके प्रदीप चौधरी, तो कभी गए आप उनके पास ये समस्या लेकर?
सारी समस्या लेकर चले। सांसद जी के पास भी गए हम, सांसद जी ने मेरे यहाँ बारात घर भी दिया था, अगर ना देने में ही दे दिया ना वो, वो बिल्डिंग तो खड़ी कर दी, बाउंड्री नहीं दी उसकी, और ना वहाँ मिट्टी भरा करवा कुछ भी नहीं, उसमें हम ही लग रहे भरा करवान भी, वहाँ फिर अटके फिर वही और काम हो रहा पूरा, आधा अधूरा काम हो रहा।
हम्म, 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 आधा अधूरा काम कराया, तो इस बार हो सकता है जीत के आए पूरा काम हो जाए।
नहीं जीतने से पहले करवा जी, अच्छी बात है, जीत का तो दुनिया करवाता, केप तो करवावा ना करवावे।
मेरा विजेंद्र है भाई।
अच्छा, आप फौज में थे?
हाँ, मैं रिटायर होके आया हूँ पिछले साल।
कब? तो आप ओपीएस में है या न्यू पीएस में है?
मैं न्यू पी एस में हूँ।
अच्छा, तो सबसे बड़ा मुद्दा भी एक दिल्ली में बहुत बड़ा धरना दिया है सरकारी जो अधिकारी थे या सरकारी जो विभाग में जो काम करते हैं लोग, तो क्या है वो, क्यों लोग वो सब धरना दे रहे हैं?
हम्म, नहीं, वे ओल्ड पेंशन की बहाली के लिए कर रहे हो। सबसे पहले जो इन्होंने काट दी थी 2000 के बाद इन्होंने पेंशन काट दी लोगों की, हर में केंद्रीय कर्मचारियों की, तो उसके बारे में है सब। और वे इतने दिन से अपनी मांग कर रहे हैं, जब से 2000 के बाद ही तब तक अभी तक नहीं किया सरकार ने। तो जितने केंद्रीय कर्मचारी हैं वो सरकार के पक्ष में नहीं है, बीजेपी के।
हम्म,
बीजेपी के पक्ष में तो सब लाला बनिए ब्राह्मण है। पहले एक कुरकुरे का पैकेट ढाई सौ ग्राम का आता था, अब वो दो सौ ग्राम कर दिया। क्या सरकार को पता नहीं रेट वो रखा अभी तक?
हम्म,
और सरकार किसानों का आज तक गन्ना झुका तो है, उस गन्ने पर रेट की बजाय बस पेमेंट के लिए अटक रहे सब लोग।
हम्म,
रही दूसरी बात रोज़गार की, रोज़गार जितने भी कह रहे हैं यहाँ पे अभी तक मेरे गांव से शायद ऐसा लगा नहीं एक साल में कोई लड़के लगे हों, कोई एक भी ऐसा कोई सरकारी जॉब पे नहीं गया। तैयारी कर रहे हैं आज यहाँ बेचारे मेरिट से आ जाए, हालांकि उनकी उच्च स्तर तैयारी रहे कि योग्यता नहीं, ऐसी तो बात नहीं, सारे गांव में अच्छे लड़के हैं, सब पढ़े हैं, अच्छी तरह रहे, लेकिन लगी तो नहीं किसी की भी आज तक। इतना टफ कंपटीशन कर दिया कि वह आगे जा ही नहीं पा रहे हैं। सी टैग कर दिया, ये कर दिया, बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम कर दी कि हर स्टेप पे आदमी ऊपर नहीं बढ़ पा रहा। जो पढ़ के आ रहे, जितने हमारे यहाँ नवयुवक हैं आने वाले टाइम के, अभी जो बैठे हैं यहाँ पे कर के आ रहे हैं सारे, ग्रेजुएशन है, कोई भी अभी तक ऐसा नहीं लगा कि वो किसी सरकारी उसमें लग जाए। एक साल से तो मैं देख रहा हूँ अभी तक ना तो इन्होंने रोज़गार के ऊपर इतना कुछ किया ना कुछ। और रही आने वाले लोकसभा चुनाव की, तो मेरा तो मत है, शायद मैं तो ये कहूँगा कि बीजेपी को ना वोट दो। जो हमारे कैंडिडेट अच्छे हैं, जो काम करने लायक है, चाहे किसी पार्टी से आओ, उसको वोट देंगे हम। जो हमारी कुछ बेसिक मुद्दे हैं हमारे गांव के, आज तक वो सोल्व नहीं हुए।
जी आपका नाम?
राहुल।
राहुल।
जी।
राहुल भाई, आपको क्या लगता है, आप नौजवान हो, फर्स्ट टाइम वोटर हो या पहले भी वोट किया है? लो लोकसभा में पहले भी किया है?
नहीं, पहले भी किया जी।
ठीक, क्या लग रहा है इस बार? पिछली बार कहाँ वोट दिया था, इस बार कहाँ दोगे?
पिछली बार बीजेपी को वोट दिया था।
इस बार क्या मूड है?
इस बार नहीं, बिल्कुल भी नहीं।
क्यों
महंगाई भी है, बेरोजगारी भी छा रही, बहुत ही मुद्दे हैं ऐसे जो बिल्कुल देने का तो मन हो ही नहीं।
अच्छा, मोदी ने तो चलो घोषणा की है, योगी जी ने भी घोषणा की थी कि भाई अगर कोई ट्वेल्थ कर रहा है उसको फ़ोन मिलेगा, जो ग्रेजुएशन कर रहा है उसको टैबलेट मिलेगा। क्या स्टूडेंटों को इस तरह की कुछ चीज़ें यहाँ प्रोवाइड की गई की गई?
कुछ नहीं मिला। लड़कियों की स्कूटी बोल ली थी उन्होंने,
सर पे नहीं आई ये चीज़ें अभी तक।
हाँ हाँ।
मिली नहीं। लड़कों को टैबलेट वो लैपटॉप बोल रहे थे, वे नहीं मिले। किससे मिले? बस थोड़े छोटे छोटे फ़ोन तो दे रहे हो वे।
नाम भाई?
मेरा नाम रविंद्र कुमार है जी।
अच्छा, रविंद्र कुमार जी, क्या लग रहा है चुनाव में इस बार?
चुनाव में तो देखो जी, जैसा जनता सोचेगी ठीक सोचेगी, नहीं अगर भाजपा का हिसाब से ठीक है।
हम्म, अच्छा, किस वजह से हिसाब ठीक लग रहा भाजपा?
जी। बस बहुत बढ़िया लग रहा है जी साहब, आराम तो सो रहे, गुंडागर्दी नहीं है।
अच्छा। हम्म।
हाँ जी।
तो महंगाई भी आप देख रहे हो लगभग बढ़ ही रही है, तेल की अगर बात करें।
जी। नहीं नहीं, सुरक्षा भी ज़रूर है और महंगाई तो देखो जी बढ़ बढ़ेगी क्यों नहीं, क्यों जनता बढ़ेगी तो महंगाई बढ़ेगी, है नहीं?
हम्म, हम्म, अच्छा
तो महंगाई का तो सामना करना पड़ेगा हम लोगों ने जी।
अच्छा, सचिन चौहान जी, क्या देख रहे हो इस बार कैराना जो लोकसभा सीट है, हर बार यहाँ पर जो है काफ़ी कड़ा मुकाबला होता है, इस बार क्या लग रहा है?
देखिए, तो इस बार का जो चुनाव है एक अलग ही तरीके से ट्रीट करेगी जो आम जनता है। एक तो महंगाई से बहुत त्रस्त, हम लोग तो बस एक चीज़ देख रहे हैं, सुरक्षा सुरक्षा सुरक्षा। हर चीज़ देखो, महंगाई से हर आदमी त्रस्त है। कि कोई किसान है वो अपने गन्ना पेमेंट से, एक मजदूर है वो न्यूनतम मजदूरी जो गवर्नमेंट ने डिफाइन करी थी वो उतनी नहीं है कि वो अपने परिवार का गुजारा कर सके। हर आदमी कहीं ना कहीं त्रस्त ज़रूर है और इसका जो फैसला है वो 2024 के चुनाव में ही होगा, डेफिनेटली, दूर नहीं है।
गाड़ी जो दी सौ नंबर की, ये किसकी देन है उत्तर प्रदेश में? अखिलेश यादव की तो है।
हाँ, उन्होंने चलाई थी, हमने जो देखा था।
पुलिस तो जब भी आई थी और अब भी आई है, उनकी यही तो गलती रही थोड़ी सी, प्रशासन पे सख्ताई नहीं हुई। यानी पुलिस वालों की खुलेआम गुंडागर्दी हो रही है भैया। एक प्रधान भी थाने में अंदर नहीं जा सकता, किसी की अगर बात भी लेकर चले जा, प्रधान किस लिए बनाया जाएगा काम में कि बात रख सके, प्रधान भी नहीं जा सकता। प्रधान तो चलो गांव का है, विधायक भी थाने के अंदर जा नहीं सकता किसी की अर्जी ले गए। बताओ पुलिस वालों की खुलेआम गुंडागर्दी हो रही नहीं, और शामली जिले में खास करके हमारे यहाँ।
साहब, आपका नाम?
विक्की कुमार है जी।
अच्छा, विक्की कुमार, आपको क्या लग रहा है इधर किस टफ मुकाबला रहेगा या एक तरफ तरफा ही होगा कैराना विधानसभा सीट लोकसभा सीट पर?
एक तरफ ही रहोगा यहाँ तो,
किसका जा रहे हैं, किसका मूड बनना है?
बीजेपी का ही बनेगा यहाँ तो। अच्छी सरकार है वैसे,
अच्छा, बीजेपी। क्या अच्छी है, क्या लगा आपको उसमें बताओ तो क्या अच्छा है?
सब कुछ अच्छा है, क्या नहीं अच्छा है। गुंडागर्दी गुंडागर्दी भी ख़त्म है इधर, बेरोज़गारी भी इतनी नहीं है, ठीक है।
अच्छा,
कब बंद सब काम करने हैं अपना।
जाति जनगणना हर प्रदेश में होनी चाहिए, उससे ही तो पता चलेगा कौन कितनी संख्या में है, किसकी क्या स्थिति है। और रही बात ठाकुर की, ब्राह्मण की, बनिया की, तो कुछ लोगों को मेरी बात बुरी लग सकती है। हम लोगों को तो पैर छूने की आदत है, घर में घर वाली पैर छू रही, बजा रहे लोग दारू पी के, वह फिर भी पैर छू रही, उन्हें नहीं पता कि एक बार इस पे भी हाथ फिर जाना चाहिए। तो हम लोग पैर छूने वाली श्रेणी में खड़े, हमारे अधिकार कहीं चले जाओ, हम इतने डरे हुए हैं। कुछ मुट्ठी भर लोग उन पदों पर आसीन बैठे हैं जो प्रशासन में भी हैं, शासन में भी हैं, उनकी दादागिरी चलती है। अरे वे लोग जाने नहीं देते उन लोगों को जिन्हें जाना चाहिए। मजदूर की कोई बात नहीं करता इस देश में। अभी आप बात कर रहे थे इस बात पे कि भाई ज़मीनों के प्लॉटों के दाम बढ़ गए, नौकरी बढ़ गई। ऐसे भी तो लोग हैं जिनके पास ना तो प्लाट है, ना खेती की ज़मीन है, ना दुकान है, उन्हें मजदूरी करनी, मजदूरी कते बढ़ गई भाई उनकी।
इस देश को उन्हें इस देश की औकात बता दी। पिछहत्तर परसेंट लोग पाँच किलो अनाज ले रहे। या तो इतनी तरक्की कर दी इन लोगों ने कि लोग जो है पाँच किलो अनाज लेने को मजबूर हो गए, लाइन में लग गए। अगर मैं बिना ज़रूरत के ले रहे तो सरकार इतना बड़ा ड्रामा और फरेब कर रही, पाँच पाँच किलो अनाज में लोगों पर से वोट लेने का अपना सिस्टम बना रही। इसका कारण ये है कि हमें पता ही नहीं कि हम कौन हैं, इस देश में हमारा क्या अधिकार है और हम उसको कैसे प्राप्त कर सकते हैं। तो जाति जनगणना होने के बाद ही पिछड़ा कितना है, पिछड़ा इस देश में जो है लगभग साठ परसेंट है। साठ परसेंट को आप जो है कितना प्रतिनिधित्व दे रहे, आपका छः परसेंट भी नहीं होने का पूरा। इस देश के अंदर दलित है, दलित की जो है कितनी आबादी है, लगभग तीस परसेंट के आसपास पहुंचता है। मुस्लिम की कितनी आबादी है, उसका कितना रोजगार है। तो जाति जनगणना होनी चाहिए, इसको इसलिए नहीं होने देने जा रहे कि एक विशेष वर्ग जो है उस पर काबिज रहे उन की पोस्टों पर, उन पदों पर। यहाँ तो लोगों ने ज़्यादा ज़्यादा इतना पता है कि भाई पुलिस में सिपाही भर्ती हो गए, कैप्टन तक कर्नल तक तो नहीं हम पहुँचते। भाई हमें जिस टाइम मुलायम की सरकार थी, पिछड़े वर्ग को आरक्षण वो मिलता था वजीफा। मेरे बच्चे का एडमिशन हुआ, मेरी लगभग सवा लाख की फीस रिटर्न हो गई। अगले बार बीजेपी की सरकार बदल गई, उन्हें वो बंद कर दिया। मेरे तीन बच्चे पढ़ाए मुझे, तो मुझे तीस लाख रुपए का नुकसान हो गया इस सरकार के बदलते सर, क्योंकि उन्हें वो वजीफा रोक दिया, बंद कर दिया, जानबूझ के उन्हें बंद कर दिया। अगर ये वर्ग पढ़ेंगे लिखेंगे जानकारी रखेंगे तो कल सरकार से यूँ कहेंगे कि भाई हम चलाएंगे सरकार, तुम बैठो, हम भी तो चला सकें सरकार।
हम अभी कैराना लोकसभा सीट पर थे। यहाँ पे हमने ग- जगनपुरा के गांव से लोग गांव के लोगों से बात की तो सभी लोगों ने अब अपनी राय रखी। जुड़े रहे सीसी से, यूपी से खबरें आप तक आती रहेगी। धन्यवाद।